सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं दोस्तों कि आप यदि kotak mahindra bank में अपने रुपये के इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको kotak mahindra bank में अक्टूबर महीने में क्या एफडी को क्या एफडी में रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग को कंप्लीट बताने वाला हूं। सो आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। दोस्तों आप यदि इस वीडियो को फुल वॉच कर लेते हो तो मैं आप लोग को दावे के साथ कहता हूं कि आप kotak mahindra bank में अपने रुपये के इन्वेस्ट करके आप एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल कर सकते हो। सो दोस्तों एंड आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग को दिखाता हूं कि kotak mahindra bank का जो स्पेशल FD plan है उसमें यदि आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना percent extra rate of interest मिलेगा। दोस्तों सारा कुछ आज की इस वीडियो में आप लोग को कंप्लीट बताने वाला हूं। सो आपको करना है कि आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। सो दोस्तों एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किएगा दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे kotak mahindra bank का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। सो आपको करना है क्या, आपको क्लिक करना है इंटरेस्ट रेट में। दोस्तों इंटरेस्ट रेट में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका एफडी का जो चार्ट पेपर है वो ओपन हो गया है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका एफडी का चार्ट पेपर ओपन इस प्रकार का हो जाएगा। सो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं fixed deposit interest rate for domestic N R O N R E effective from 14 जून 2024, यानी कि जो यानी कि दोस्तों 14 जून 2024 को रेट ऑफ इंटरेस्ट में अपडेट आया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट में बदलाव किया गया, उसके बाद अभी तक कोई बदलाव नहीं किया है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आप यदि 7 दिन से 14 दिन का fixed deposit कराते हैं तो जनरल पब्लिक को मिलेगा 2.75% और सीनियर सिटीजन को मिलेगा 3.25%। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे आप यदि जनरल पब्लिक हो और आप यदि 15 दिन से लेकर के 30 दिन का fixed deposit कराते हो तो जनरल पब्लिक को मिलेगा 3.00% एंड सीनियर सिटीजन को मिलेगा 3.50%। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट आप यदि एक आप यदि मान लीजिए 45 दिन से लेकर के 90 दिन का fixed deposit कराते हो तो जनरल पब्लिक को मिलेगा 3.50% और सीनियर सिटीजन को मिलेगा 4.00%। सो दोस्तों एंड उसके बाद आप यदि 121 दिन से लेकर के एक सौ उनासी दिन का fixed deposit कराते हैं तो जनरल पब्लिक को मिलेगा 4.25% एंड सीनियर सिटीजन को मिलेगा 4.75%। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि है kotak mahindra bank का स्पेशल FD plan. दोस्तों आप यदि 180 दिन का जो स्पेशल FD plan है उसमें यदि आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हो तो जनरल पब्लिक को मिलेगा 7.00% एंड सीनियर सिटीजन को मिलेगा 7.50%। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे मैं आप लोग को बताना चाह रहा हूँ दोस्तों जो कि है kotak mahindra bank का तरफ से एक और स्पेशल FD plan जो कि आप देख सकते हैं, जो कि दोस्तों आप यदि तीन सौ इक्यानवे दिन से लेकर के आप यदि तेईस मंथ का fixed deposit कराते हैं kotak mahindra bank में, तो kotak mahindra bank का तरफ से जो जनरल पब्लिक को रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा दोस्तों वो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि seven point sixty one percent general public को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा and eight point fourteen percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हैं तेईस मंथ का जो स्पेशल एफडी प्लान है उसमें यदि आप इन्वेस्ट करते हैं और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको एट पॉइंट फोर्टीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाएगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आप यदि मान लीजिए तीन साल से लेकर के चार साल का fixed deposit कराते हैं तो जनरल पब्लिक को मिलेगा seven point nineteen percent and senior citizen को मिलेगा सेवन पॉइंट एटी टू परसेंट। और दोस्तों आप यदि चार साल से लेकर के पाँच साल का एफडी करवाते हो तो आपको seven point nineteen percent rate of interest general public को मिलेगा and seven point eighty two percent rate of interest senior citizen को मिल जाएगा। सो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप यदि kotak mahindra bank में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हो अक्टूबर महीने में तो फिर आपको सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, इसमें कोई चेंज नहीं किया है। लास्ट जून महीने में चेंज किया था, उसके बाद अभी तक कोई चेंज नहीं हुआ है। सो दोस्तों एंड और आप यदि अक्टूबर महीने में रुक जाते हो, हो सकता है आप यदि नवंबर महीने में इन्वेस्ट करते हो या तो दिसंबर महीने में इन्वेस्ट करते हो तो हो सकता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट में बदलाव किया जाएगा। लेकिन दोस्तों तो अभी यदि आप इन्वेस्ट करते तो आपको एट पॉइंट फोर्टीन परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, इससे ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा। सो दोस्तों ये हो गया आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट का टेबल। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एफडी का कैलकुलेटर ओपन करता हूँ और एफडी का कैलकुलेटर ओपन करके दोस्तों आप लोग को दिखाता हूँ कि मान लीजिए आप यदि यदि तेईस मंथ का fixed deposit कराते हैं तो eight point fourteen percent and seven point sixty one percent के हिसाब से आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा एक लाख रुपये के ऊपर, वो यहाँ पे मैं एफडी का कैलकुलेटर ओपन करके आप लोग को दिखा देता हूँ। सो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे एफडी का कैलकुलेटर ओपन कर लिया हूँ और एफडी का कैलकुलेटर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं एक लाख रुपया लिख दिया हूँ। और आप यदि जनरल पब्लिक हो तो आपको सेवन पॉइंट सिक्सटी वन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो यहाँ पे मैं सेवन पॉइंट सिक्सटी वन परसेंट लिख दिया हूँ। सेवन पॉइंट सिक्सटी वन परसेंट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट होगा एक लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा एक लाख पंद्रह हज़ार तिरानवे रुपया बावन पैसा। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हैं जो कि आपको कितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। आप यदि जनरल पब्लिक हो तो आपको पंद्रह हज़ार तिरानवे रुपया बावन पैसा आपको एक लाख रुपया के ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। सो दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा पॉइंट फोर्टीन परसेंट। तो यहाँ पे मैं एट पॉइंट फोर्टीन परसेंट लिख दिया हूँ। एट पॉइंट फोर्टीन परसेंट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ।
दोस्तों कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट है एक लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाए एक लाख सोलह हज़ार एक सौ बेरासी रुपया पैंतालीस पैसा। यानी कि दोस्तों बैंक जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो यहाँ पे आपको देगा सोलह हज़ार एक सौ बेरासी रुपया पैंतालीस पैसा। सो दोस्तों एंड ये हो गया आपका सीनियर सिटीजन के लिए। आप यदि kotak mahindra bank में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हो एक लाख रुपया, तो आपको एक लाख रुपया के ऊपर देख सकते हैं दोस्तों जो कि सोलह हज़ार से भी ज़्यादा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। सो दोस्तों एंड आई होप आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक comment शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक जैसे मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू वीडियो के साथ, कुछ न्यू जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।